अस्सलाम स्टूडेंट्स आज हम लोग पढ़ेंगे chapter number one inter part one का, ठीक है? तो ये है Introduction Biology का, ठीक है? ये हमारा फर्स्ट टॉपिक है biology and some major fields of specialization. सबसे पहले हम इंट्रोडक्शन पे चलेंगे बायो के। हम्म, ये काफ़ी इजी होगा आप लोगों के लिए क्योंकि आप लोग पहले भी ये पढ़ चुके हैं, ठीक है? बायो आपके लिए कुछ न्यू चीज़ नहीं है, नाइन टेन में भी आपके पास ये सब्जेक्ट था, ठीक है? तो स्टार्ट करते हैं what is biology, ठीक है। पहले इसके दो वर्ड जो हैं यहाँ पे मैंने लिखे हुए हैं Biology, ठीक है। अगर इनको स्प्लिट करें तो हम ये देखेंगे बायो एंड लॉजी, ठीक है। Bio means life and logy means to study, means it is a study of life, ठीक है। It's the most simplest definition of biology that biology is the study of life. इसमें हम ज़िंदगी को जो है स्टडी करते हैं, ठीक है। ये एक ब्रांच है साइंस की, बाकी ब्रांचेस की तरह, जिसमें क्या है हम नेचर को अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं। अच्छा, यहाँ पे एक टर्म है बायोलॉजिस्ट, ठीक है। जो लोग Biology को स्टडी करते हैं उनको हम क्या कहते हैं, उनको हम कहते हैं बायोलॉजिस्ट, ठीक है। Those who study life deals with living part of nature. अब दुनिया में जितनी भी नॉन लिविंग थिंग्स हैं, ठीक है, लिविंग थिंग्स है, सबके कॉम्बिनेशन से ये वर्ल्ड चल रहा है, राइट। तो जो यहाँ पे लिविंग पार्ट है ना, ठीक है, उसको बायोलॉजिस्ट स्टडी करते हैं, ठीक है। और कुछ ऐसा नहीं कि सिर्फ लिविंग पार्ट, कुछ ऐसे नॉन लिविंग एस्पेक्ट्स भी जो कि लाइफ को डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जो है अफेक्ट करते हैं, उसको भी हम स्टडी करते हैं, किसमें, Biology में। ठीक हो गया अंडरस्टैंडिंग के लिए आपकी कि इसमें दोनों चीज़ें जो है स्टडी करते हैं, लेकिन मेजरली हम लोग लिविंग थिंग्स को और कुछ नॉन लिविंग पार्ट को स्टडी करते हैं जो कि इनडायरेक्टली या डायरेक्टली जो है लिविंग वर्ल्ड को अफेक्ट करता है, ठीक है। है जो आपकी बुक में भी लिखी होगी that it is very difficult to define life, ठीक है। लाइफ को डिफाइन करना, ज़िंदगी को बयान करना कोई इतना आसान काम नहीं, ठीक है। बहुत सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जो कि कोई भी दिमाग रखने वाला कोई भी इंसान जो है ये क्वेश्चन कर सकता है आपसे, ठीक है, लाइफ के बारे में, लेकिन वो बायोलॉजिस्ट नहीं डील करते और ना वो उनको आंसर कर सकते हैं, ठीक है। उन्हें हम नॉन रेलिवेंट क्वेश्चंस कहते हैं, वो Biology के अंडर नहीं आते। उनके क्वेश्चन के एग्जांपल्स देख लें, जैसे मीनिंग ऑफ लाइफ, कि ज़िंदगी का क्या मतलब है, ठीक है। अब बायोलॉजिस्ट इसका आंसर देने में नाकाम है, जो सीधी बात है, ठीक है। Biology में इस चीज़ का आंसर नहीं है।
Why should there be life, life क्यों है, ठीक है, इसका मतलब क्या है, ये कहाँ से आई, इस तरह के नॉन रेलिवेंट क्वेश्चंस जो हैं Biology के अंडर लाइफ से रिलेटेड नहीं आते, ठीक है। Biologist क्या करते हैं कि ये वाले क्वेश्चंस जो है ना, जो फिलोसफर्स और जो थ्योरीज देते हैं उन पे छोड़ देते हैं, ठीक है। बेसिकली जो है ना बायोलॉजिस्ट डील करते हैं कि लाइफ कैसे काम करती है, उसके डेली लाइफ बिहेवियर्स, आप जितने आगे ब्रांचेस पढ़ेंगे ना वो सारी ही चीज़ें हम पढ़ते हैं, यानी कि उसकी एनाटमी, लिविंग ऑर्गेनिजम्स कैसे हैं, कैसा बिहेवियर है, कैसे उनकी एम्ब्रियोलॉजी, वो कैसे बनते हैं, कैसे ग्रो करते हैं, और उनसे जुड़ी बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। ये तो हो गया इसका ना बहुत बेसिक सा और इजी सा इंट्रोडक्शन कि Biology है क्या, ठीक है। अब हम लोग चलते हैं लिविंग ऑर्गेनिजम्स, लाइफ के बारे में, यानी कि Biology में हमने लाइफ जो पढ़नी है, लिविंग ऑर्गेनिजम्स पढ़ने हैं, वो क्या हैं, उनकी बेसिक्स क्या हैं, ठीक है, कौन सी चीज़ें लिविंग थिंग्स में आती हैं, कौन सी नॉन लिविंग थिंग्स में आती हैं, ठीक है। तो एक स्टेटमेंट हमने पहले भी पढ़ी थी that it is very difficult to define life, ठीक है, लाइफ को एक्सप्लेन करना is not that much easy, ठीक है। तो उसके लिए बायोलॉजिस्ट ने क्या किया, स्टडी की, सर्च की, और वो इस कंक्लूजन पे पहुँचे कि कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ऐसी जो कि लिविंग थिंग्स में होती हैं, नॉन लिविंग थिंग्स में नहीं होती, ठीक है। तो ये सेट ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स हम पढ़ेंगे, ठीक है, जो कि डिफाइन करती हैं, जो कि डिस्टिंग्विश करती हैं एक लिविंग थिंग में और नॉन लिविंग थिंग में, ठीक है। अम, आप लोग के लिए हो सकता है थोड़ी सी इनकन्वीनियंस हो, नेक्स्ट टाइम से हम लोग कोशिश करेंगे इससे ज़्यादा अच्छे से लेक्चर प्रिपेयर करें, मतलब आप लोग के लिए देखने के लिए इजी हो स्टैंड, और ये आ, हो सकता है कैमरा थोड़ा सा हिल रहा हो, so I am really sorry for this inconvenience, ठीक है, लेकिन I hope कि आपको समझ अच्छे से आ जाएगा, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे set of characteristics that distinguish living organisms from non living objects.